बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. आज हम लोग अपनी book introduction to statistical theory part one SherMuhammadChaudhary की बुक से chapter number four measures of dispersion moments and skewness का चैप्टर पढ़ेंगे और आज का हमारा टॉपिक है Charlier Check. हमारे पास सबसे पहले Charlier Check की डेफिनेशन है, a check which can be used to verify correct computation in a table of group classes. अगर हमारे पास कोई भी टेबल ग्रुप क्लासेस में हो यानी कि फ्रिक्वेंसी की फॉर्म में हो और अगर हम उसके आंसर्स को चेक कर सकें तो हम उसको Charlier Check कहेंगे। For this purpose L V Charlier the Norwegian statistician introduce a check known as Charlier check. इन दो स्टैटिस्टिशियंस ने एक इंट्रोड्यूस किया था चेक जिसको उन्होंने नाम दे दिया Charlier Check का। The relation use for this purpose are given below. इस रिलेशन को इस्तेमाल करने के लिए हमारे पास उस उन्होंने फार्मूलाज इंट्रोड्यूस करवाए जो कि फर्स्ट है summation F U plus one. हमारे पास जो मोमेंट्स होते हैं वो फर्स्ट फोर मोमेंट्स हैं, उस तरह Charlier Check भी हमारे पास फर्स्ट फोर ही आएंगे। सबसे पहले हम लोगों ने summation F U plus one is equals to हम लोगों ने ये फॉर्म लिखी। उसके बाद इस फॉर्म को आप चाहें तो इस तरह ये वाला अप्लाई करें या ये वाला अप्लाई करें, आप इन दोनों के आंसर्स को वेरीफाई कर सकते हैं। इस तरीके से आपका Charlier Check के आंसर्स निकल आ सकते हैं और इस तरीके से हम लोग इसको वेरीफाई कर सकते हैं। सबसे पहले अगर हमारे पास ये फार्मूला है तो उसके बाद इन्होंने इस ब्रैकेट को इस समेशन एफ के साथ मल्टीप्लाई करवा दिया, समेशन एफ यू आ गया फर्स्ट और दूसरा समेशन एफ को वन के साथ मल्टीप्लाई करवाया तो इन्होंने यहाँ एन लिखवा दिया। उसके बाद है summation F U plus one का स्क्वायर, जिसको हम अपने फॉर्म में कह सकते हैं, अगर हम इसको समझ लें तो ये फर्स्ट हम लोग Charlier Check कहेंगे जिसको हम फर्स्ट मोमेंट्स के तौर पे भी कह सकते हैं, और अगर हम इसको कहें तो ये सेकंड Charlier Check है जिस जिस तरह हम सेकंड मोमेंट पढ़ते हैं। अब हमारे पास है u plus one का स्क्वायर। अब सबसे पहले हम इस u plus one के स्क्वायर को हम लोग ओपन कर लेंगे जो कि है a plus B का स्क्वायर। सबसे पहले हमारे पास आ जाएगा a square plus two a b और बी स्क्वायर। यहाँ पर आप स्क्वायर लिख सकते हैं, वन का स्क्वायर वन ही रहेगा इसलिए आप स्क्वायर लिखें या ना लिखें एक ही बात है। उसके बाद अब आपने जो इस ब्रैकेट को ओपन किया है आप उस ब्रैकेट को इस समेशन एफ के साथ मल्टीप्लाई करवा देंगे, आपके पास यहाँ फॉर्म आ जाएगी summation F U square plus two summation F U plus N. आप लोग यहाँ एन को समेशन एफ से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो आपके पास यहाँ एन आएगा। उसके बाद हमारे पास जिस तरह थर्ड मोमेंट में होता है उस तरह यहाँ Charlier Check का थर्ड है form summation F U plus one का पावर क्यूब। सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पर क्यूब का फार्मूला लिखा जो कि है A cube plus three A cube, यहाँ बी है और हमारे पास यहाँ बी की वैल्यू वन है इसलिए आप यहाँ लिख भी सकते हैं और यहाँ ना भी लिखें तो एक ही बात है, और यहाँ पर भी वन है और इसका स्क्वायर है। उसके बाद है हमारे पास यहाँ a cube plus three a square b plus three a b square plus u यानी कि ए। उसके बाद हम लोगों ने इस पूरी ब्रैकेट को समीशन एफ से मल्टीप्लाई करवाया, हमारे पास ये फॉर्म आ गई। उसके बाद हमारे पास फोर्थ फॉर्म है Charlier Check की summation F u plus one की पावर फोर। सबसे पहले आप u plus one की पावर फोर का फार्मूला ओपन करेंगे जो आपके पास है a plus B की पावर फोर का फार्मूला। सपोज़ अगर आप इसको a suppose करें और इसको b suppose करें तो आपके पास ये फॉर्म बनेगी a four plus four a cube, आगे है यहाँ पर b, आप b यहाँ पर वन लिखें या ना लिखें एक ही बात है, आगे है प्लस सिक्स ए स्क्वायर और यहाँ b का स्क्वायर जो कि है वन, जो कि वन ही रहेगा, और यहाँ पर है प्लस फोर ए बी की पावर प्लस वन की पावर फोर। ये हमारे पास फॉर्म आती है। उसके बाद आप लोगों ने इसी ब्रैकेट को मल्टीप्लाई कर देना है समेशन एफ के साथ, हमारे पास ये टोटल फॉर्म आ जाएगी। अब Charlier Check का न्यूमेरिकल को हम सॉल्व करते वक्त आप Charlier Check में ये फॉर्म यूज़ करें या ये फॉर्म यूज़ करें, अगर आपके पास इन दोनों का आंसर सेम आ रहा है तो ये बात हो जाएगी कि हमारा ये आंसर वेरीफाई हो गया। और अगर इस आंसर में कोई ना कोई मिस्टेक होगी, फॉर एग्जांपल अगर ये आंसर एक आ रहा है और ये आंसर डिफरेंट आ रहा है, इसका मतलब कि हमारे किसी एक आंसर में कोई ना कोई मिस्टेक है। इस तरीके से हम अपने आंसर को वेरीफाई कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हम लोग एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं ताकि हमें ये टॉपिक क्लियर हो जाए। अब हमारे पास ये एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल नंबर 4.15 पेज नंबर 111 पे हमारे पास यहाँ इसकी स्टेटमेंट है, calculate the first four moment about the mean from the data of example number 4.4। आपने सबसे पहले फाइंड आउट करना है first four moments about mean. उसके बाद आपने Charlier Check अप्लाई करना है। Charlier Check के लिए हमें यहाँ अप्लाई होगा, यूज़ करेंगे हम लोग यू को। तो अब हम इसके सोल्यूशन के लिए यहाँ कॉलम्स लिख लेते हैं। यहाँ इसके सोल्यूशन के लिए यहाँ कॉलम्स लिख लिए हैं। हम लोग मोमेंट्स अबाउट मीन में x माइनस एक्स बार नहीं यूज़ करेंगे, जो Charlier Check के फॉर्म में यूज़ होगा वही हम लोग मोमेंट्स में अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ x का कॉलम जो कि एग्जांपल नंबर 4.4 से हम लोगों ने लिख लिया और यहाँ f का कॉलम भी लिख लिया और उसका सम कर लिया जो कि है 60। अब यहाँ स्टेप नंबर वन है हमारे पास, first of all we find first four moments, the formula are given below. सबसे पहले अगर हम लोगों ने फाइंड करना है फर्स्ट फोर मोमेंट्स तो हम लोग सबसे पहले फाइंड आउट कर लेंगे रॉ मोमेंट्स, ताकि रॉ मोमेंट्स को हम फर्स्ट मोमेंट अबाउट मीन में अप्लाई कर सकें। तो रॉ मोमेंट्स हमारे पास Charlier Check के अकॉर्डिंग आएंगे summation F U divided by summation F. हमारे पास यहाँ समेशन एफ का आंसर है 60 और समेशन एफ यू का हम लोगों ने आंसर निकालना है। उसके लिए हम लोग निकाल लेंगे यू का कॉलम। You के कॉलम के लिए हमारे पास फार्मूला होता है U is equals to X minus A divided by H.
एच की वैल्यू हमारे पास जो इंटरवल था कुछ एग्जांपल नंबर 4.4 में जो उन क्लासेस के बीच का गैप था वो था 20, तो हम लोगों ने यहाँ 20 लिख लिया। और यहाँ पर ए की वैल्यू वो आएगी जिसकी सबसे ज़्यादा हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है। हमारे पास यहाँ सबसे ज़्यादा हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है एक्स की वैल्यू की 114.5, तो हम यहाँ लिख लेंगे 114.5। अब यहाँ पर एक्स की जितनी भी वैल्यू है, फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास 74.5 है तो हम उसको 114.5 में से सब्ट्रैक्ट करेंगे और डिवाइड करेंगे 20 के साथ। हमारे पास यहाँ u का कॉलम आ जाएगा। सेकंड हम लोग u के कॉलम को f से मल्टीप्लाई करेंगे, fu का कॉलम आ जाएगा। उसके बाद हम u की जितनी भी वैल्यूज़ हैं उसका स्क्वायर ले लेंगे, उसके बाद उसको f से मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास fu का कॉलम आ जाएगा। थर्ड कॉलम के लिए हम fu और fu square को मल्टीप्लाई करेंगे, fu cube आ जाएगा। फोर्थ कॉलम के लिए हम fu square की ही वैल्यू को fu square से ही मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारे पास fu four आ जाएगा। और यहाँ हम इन सब के सम्स लिख लेंगे। तो चलिए हम ये कॉलम्स कंप्लीट कर लेते हैं। अब ये हम लोगों ने वो कॉलम्स कंप्लीट कर लिए हैं जो कि हम रॉ मोमेंट्स में भी इस्तेमाल करेंगे और आगे जाकर Charlier Check के मोमेंट्स में भी हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने raw moments, first raw moment निकालना है। यहाँ पर हम लोग एफ यू की जो वैल्यू है हम लोग वो लिख लेंगे जो कि है हमारे पास सम 24। यहाँ पर हमारे पास वैल्यू है 36, हम लोग यहाँ लिख लेते हैं 36, यहाँ पर वैल्यू है 36। सबसे पहले आपने 24 को डिवाइड करना है 60 के साथ। आपके पास यहाँ फर्स्ट फोर रॉ मोमेंट्स आ जाएगा, एम वन रॉ मोमेंट की वैल्यू। सेकंड पे आपने 192 को डिवाइड करना है 60 के साथ, आपके पास सेकंड रॉ मोमेंट का आंसर आ जाएगा यानी कि M second raw moment. Third पे आपने 396 को डिवाइड करना है 60 के साथ, आपके पास थर्ड रॉ मोमेंट का आंसर आ जाएगा यानी कि एम थ्री प्राइम। उसके बाद फोर्थ रॉ मोमेंट का आंसर है हमारे पास 1848, आपने इसको डिवाइड करना है 60 के साथ, आपके पास यहाँ फोर्थ रॉ मोमेंट यानी कि एम फोर प्राइम का आंसर आ जाएगा। अब हम इन सब के आंसर्स लिख लेते हैं। अब ये हमारे पास फर्स्ट रॉ मोमेंट से लेकर फोर्थ रॉ मोमेंट तक हमारे पास यहाँ आंसर्स आ गए हैं। अब हम इन आंसर्स को मोमेंट्स अबाउट मीन में पुट कर देते हैं। सबसे पहले हमारे पास फर्स्ट मोमेंट होता है first raw moment minus first raw moment. हमारे पास यहाँ फर्स्ट रॉ मोमेंट का आंसर है 0.4। हम लोग 0.4 में से ही 0.4 की जब वैल्यू को सब्ट्रैक्ट करते हैं हमारे पास फर्स्ट फोर मोमेंट का आंसर आ जाएगा 0। अब हम लोग फाइंड आउट करते हैं second raw second moment about mean से लेकर फोर्थ मोमेंट अबाउट मीन तक के आंसर्स को।
नेक्स्ट अब हम लोगों ने ये मोमेंट्स अबाउट मीन के मोमेंट नंबर टू, मोमेंट थ्री और मोमेंट फोर की फोर्थ मोमेंट हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए हैं और ये इनके आंसर्स हैं। एम टू यानी कि मोमेंट सेकंड मोमेंट का आंसर है three point zero four, third moment का आंसर है two point triple eight, fourth moment का आंसर है twenty three point two three five four five two. अब नेक्स्ट अब हम लोगों ने Charlier Check को हम लोगों ने करना है सॉल्व। Charlier Check के लिए आप लोगों के पास यहाँ दो मेथड है। हम लोग इसके आंसर को वेरीफाई करते हैं। वेरीफाई करने के लिए आपके पास यहाँ दो मेथड है। दो मेथड ये कि आप लोग फर्स्ट यहाँ पर समेशन एफ यू जो हम लोगों ने फर्स्ट रॉ मोमेंट में यूज़ किया है, आप यहाँ वो वैल्यू लिख सकते हैं और एन की वैल्यू आएगी समेशन एफ की जो कि है सिक्सटी। आप लोग यहाँ इस तरीके से भी जो इसका आंसर आएगा वो यहाँ लिख सकते हैं, या फिर एक और मेथड है कि आप you plus one का एक कॉलम बनाएं और उसको आप एफ के साथ समेशन एफ के साथ यानी कि एफ के कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करें तो आपके पास summation F U plus one का कॉलम भी आ जाएगा। मैं आपको ये कॉलम भी सॉल्व करके दिखाती हूँ। अब हम लोगों ने यहाँ पर फर्स्ट कॉलम बना लिया you plus one का। आप लोग ये मेथड भी यूज़ कर सकते हैं और ये वाला मेथड भी यूज़ कर सकते हैं जो कि है summation F U plus N. Summation F U plus N के लिए आप यहाँ क्या करेंगे, समेशन एफ यू की वैल्यू जो कि है ट्वेंटी फोर और एन की वैल्यू है समेशन एफ की जो कि है सिक्सटी। आप ट्वेंटी फोर और सिक्सटी को ऐड करें, आपके पास आंसर आएगा एट्टी फोर। आप लोग ये भी लिख सकते हैं और इसी आंसर को दूसरे तरीके से वेरीफाई करने के लिए आप ये कर सकते हैं कि आप यहाँ कॉलम बनाएंगे you plus one का। You plus one का कॉलम आपके पास इस तरह बनेगा कि यू की जितनी भी वैल्यूज़ हैं, जैसे कि यहाँ पर है माइनस टू, माइनस टू के अंदर आप प्लस वन ऐड करें आपके पास आएगा माइनस वन, माइनस वन के अंदर आप प्लस वन ऐड करेंगे आपके पास आंसर आएगा ज़ीरो, ज़ीरो के अंदर वन ऐड करेंगे आपके पास आंसर आएगा वन, और वन के अंदर आप वन ऐड करेंगे आंसर आएगा टू, टू के अंदर वन ऐड करेंगे थ्री आएगा, थ्री के अंदर वन ऐड करेंगे फोर आएगा और फोर के अंदर वन ऐड करेंगे फाइव आएगा। इसी कॉलम को आप एफ एफ के कॉलम के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, आपके पास ये वाला कॉलम आ जाएगा और आपके पास यहाँ सम आया है एटी फोर। अब आप लोगों ने यहाँ पर जो summation F U plus N के आंसर को जो ऐड किया है उसका आंसर भी एटी फोर है और यहाँ पर जो डायरेक्टली आ रहा है summation F summation F U plus one का आंसर वो भी है एटी फोर। इसका मतलब है कि हमारे पास फर्स्ट Charlier Check का जो आंसर है वो वेरीफाई हो गया है एटी फोर। नेक्स्ट अब आप लोग कॉलम बना सकते हैं, आप लोग इस मेथड से भी कर सकते हैं कि आप लोग इस कॉलम की आप लोग ले लें पावर का स्क्वायर और उसको मल्टीप्लाई कर दें इन सब कॉलम के साथ, आपके पास आंसर आ जाएगा F U plus one square का। सेकंड आप लोग you plus one का क्यूब लें, जो जो आंसर है उसका क्यूब लें और मल्टीप्लाई करवा दें एफ के साथ, आपके पास आंसर का एक कॉलम आ जाएगा F U plus one cube का। और फोर्थ आप लोग you plus one की पावर फोर इन सब वैल्यूज़ का आप लोग ले लें फोर और आप लोग मल्टीप्लाई करवा दें इसको एफ के साथ, आपके पास summation F U plus one की पावर फोर का एक आंसर आ जाएगा। या फिर दूसरा मेथड ये है कि आप यहाँ पर जो इन सब के जो फार्मूलाज हैं जो हम लोगों ने खोल के लिखवाए हुए हैं आप लोग वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो चलें अब हम इसके आंसर्स को लिख लेते हैं।
अब ये हम लोगों ने फर्स्ट Charlier Check की वैल्यू पुट की जो कि 84 जो कि वेरीफाई हो गया। जब हम लोगों ने सेकंड को चेक किया तो हमारे पास आंसर आया 300, वो भी दोनों इक्वल आया, इसका मतलब ये भी वेरीफाई हो गया है। थर्ड का हमारे पास आंसर आया 1104, वो भी दोनों वेरीफाई हो गया। और फोर्थ का हमारे पास आंसर आया 4740, ये दोनों भी वेरीफाई हो गया है। इसका मतलब ये तरीका है दोनों आंसर्स को मैच करने का। तो इसी के साथ हमारे पास Charlier Check का टॉपिक कंप्लीट होता है। नेक्स्ट अब हम लोग एग्जांपल करते हैं 4.16 जो कि है पेज नंबर 111, 112 और 113 पे। तो चलिए वो स्टार्ट करते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट एग्जांपल नंबर 4.16 स्टार्ट करते हैं जो कि इस चैप्टर की लास्ट एग्जांपल है। टॉपिक से रिलेटेड 112 और 113 पेज के ऊपर है। यहाँ पर हमें ये बताया गया है कि आपने फर्स्ट थ्री मोमेंट्स की आपके पास डिस्ट्रीब्यूशन है जिसकी वैल्यू है 2। आपके पास इन तीन मोमेंट्स के आंसर आएंगे 1, 16 एंड माइनस फोर्टी। आप लोगों ने show that the mean is 4। आप लोगों ने प्रूव करना है कि आपका मीन का आंसर 3 आए और वेरिएंस का आंसर 15 आए और एम थ्री का आंसर आपके पास माइनस एटी सिक्स आए। उसके बाद आप लोगों ने ये बताना है कि also show that the first three moments about x is equals to 0, 3, 24 and 76। First आप लोगों के यहाँ पर मोमेंट्स मेंशन होंगे जो कि रॉ मोमेंट्स होंगे, उसके बाद आंसर्स हैं 1, 16 और माइनस फोर्टी। उसके बाद आप लोगों ने मीन वेरिएंस इसी से आप लोगों ने मोमेंट्स निकाल लेने हैं जो कि होंगे मीन का आंसर 3 यानी कि एम वन का आंसर 3 होगा आपके पास, एम टू का आंसर आपके पास आएगा वो होगा 15 और एम थ्री का आंसर माइनस एटी सिक्स होगा। ये आंसर कंक्लूड करने के बाद आपने एम वन यानी कि दोबारा से मोमेंट्स निकाल लेने हैं जो कि x is equals to 0 के ओरिजिन पे होगा और उनके आंसर आपके पास 3, 24 और 76 होने चाहिए। तो चलिए अब हम लोग सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ सोल्यूशन स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले हम लोगों के पास जो डाटा गिवन है हम लोग वो लिख लेंगे। हमारे पास फर्स्ट रॉ मोमेंट है M one prime is equals to one by N summation F x minus dash जो कि होता है एक्स बार। तो यहाँ पर हमें जो वैल्यू दी गई है वो है 2। इसको आप कह देंगे कि ये है इक्वेशन नंबर 1। सेकंड आप लोग लिखेंगे M two prime is equals to one by N summation F x minus two के बार का स्क्वायर जो कि होता है एक्स माइनस एक्स बार का स्क्वायर, उसको आप कह देंगे इक्वेशन नंबर 2। और थर्ड आप रॉ मोमेंट लिख लेंगे जो कि है one by N summation F x minus three x minus two की पावर थ्री और इसको आप कह देंगे ये है इक्वेशन नंबर 3। अब इन्होंने हमें कहा हुआ है कि आप जो फर्स्ट रॉ मोमेंट सॉल्व करेंगे उसका आंसर आपके पास हो, उसका आंसर आपके पास है 1, सेकंड का आपके पास आंसर है 16 और इसका आंसर है आपके पास माइनस फोर्टी। अब आप लोगों ने इन सब, ये आपके पास गिवन इन्फॉर्मेशन है, अब आप लोगों ने इन तीनों की गिवन गिवन इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग पूरा क्वेश्चन सॉल्व करना है। नेक्स्ट अब हम लोग अपने मोमेंट्स निकाल लेते हैं, जो कि इन्होंने कहा हुआ है कि आपके पास मीन आना चाहिए थ्री, वेरिएंस आना चाहिए फिफ्टीन और एम थ्री का आंसर आना चाहिए माइनस एट्टी सिक्स। अब हम लोग वो ड्राइव कर लेते हैं। अब नेक्स्ट अब हम लोगों ने सपोज किया है कि x minus x बार हमारे पास एक वैल्यू है जिसके अंदर हम लोग एक आर्बिट्री ओरिजिन यानी कि ए की वैल्यू को ऐड भी करवाएंगे और सब्ट्रैक्ट भी करेंगे। हम लोग इसी फॉर्म के अंदर माइनस ए को एक दफ़ा माइनस ए को एक दफ़ा माइनस के साथ लिखेंगे और एक दफ़ा ऐड के साथ यानी कि प्लस के साथ लिखेंगे। और अब हम लोग इन सब वैल्यूज़ को स्प्लिट कर लेंगे। सबसे पहले हम लोग यहाँ कर लेंगे x minus ए, और जब हम लोग यहाँ पर सबसे पहले एक्स बार की वैल्यू को लेकर आना है तो यहाँ आ जाएगा माइनस का साइन, और इस माइनस के साइन की वजह से ए की वैल्यू भी चेंज हो जाएगी, तो ये आ जाएगा minus x bar minus a. हमारे पास ये दो फॉर्म्स बन गई हैं। अब हम लोगों ने सपोज कर लिया कि हमारे पास जो फर्स्ट फॉर्म है आप उसको कह देंगे कि ये डी की फॉर्म है, और जो सेकंड फॉर्म है आप उसको कह देंगे कि ये एम वन प्राइम की फॉर्म है जो कि है एक्स बार माइनस ए। ये सब चीज़ें आप लोगों ने सपोज करके लिखनी है। उसके बाद अब आप लोगों ने फाइंड आउट करना है, हमने जब फाइंड आउट करना है वो है मीन, उसके बाद हम लोगों ने फाइंड आउट करना है वेरिएंस, और उसके बाद हम लोगों ने फाइंड आउट करना है एम थ्री। अब अब सबसे पहले हम लोगों ने फाइंड आउट करना है एम वन, तो उसके लिए हमारे पास यहाँ इक्वेशन है x bar minus a. X bar की वैल्यू जो कि हमारे पास वहाँ सबसे पहले मेंशन है जो कि है वन, जो हम लोगों ने रॉ मोमेंट्स में से निकाली जिसकी वैल्यू है फर्स्ट की वन, वो हमने लिख ली। और यहाँ पर हमारे पास जो एम वन हैट की जो रॉ मोमेंट्स की वैल्यू है वो है पिछले इक्वेशन में जो हमने प्रूव किया जो कि इक्वेशन नंबर वन है वो है हमारे पास वन, यहाँ पर हमने वो लिख लिया। और हम लोगों ने मीन फाइंड आउट करना है यानी कि एक्स बार, तो हमने एक्स बार यहाँ लिख लिया। और ए जो कि हमारे पास क्वेश्चन में गिवन है कि जिसको हम डिस्ट्रीब्यूशन को टू के साथ हम लोग यहाँ लिख रहे हैं उसको हम कह देंगे यहाँ ए की वैल्यू टू है। तो अब हम लोगों ने निकालना है एक्स बार, तो आप इस माइनस टू को यहाँ शिफ्ट कर देंगे और जब कोई चीज़ is equal के इधर माइनस हो और is equal के बाद यहाँ आने के बाद ऐड हो जाती है तो ये हो जाएगा वन प्लस टू, तो यानी कि एक्स बार यानी कि मीन का आंसर हमारे पास थ्री ही आ रहा है। सेकेंड अब हम लोगों ने निकालना है वेरिएंस। वेरिएंस के लिए हम लोग यहाँ पर लिखेंगे कि एम टू हम लोगों ने निकालना है जो कि है एस टू के इक्वल, तो अब हम लोग यहाँ पर फाइंड आउट करेंगे अपना वेरिएंस। तो ये हम लोगों ने M two moment about mean के वो फार्मूलाज लिख लिए जो कि हम लोग ड्राइव करते हैं, जिससे हम लोग ड्राइव कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास रॉ मोमेंट जो पीछे हम लोगों ने इक्वेशन फाइंड आउट की है वहाँ पर equation two raw second raw moment की वैल्यू थी हमारे पास यहाँ सिक्सटीन जो कि हमने is equal के बाद लिखी वो हमने यहाँ लिख ली, और वो एम वन की वैल्यू जो कि इक्वेशन वन में हम लोगों ने लिखी थी वो थी वन। आप लोग वन का स्केल लेंगे वो वन ही आता है, तो सिक्सटीन में से जब आप लोग वन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे आपके पास एम टू की वैल्यू आ जाएगी फिफ्टीन। अब आप लोगों ने थर्ड मोमेंट निकाल लेना है। थर्ड मोमेंट के लिए आप यहाँ पर थर्ड मोमेंट अबाउट मीन के फार्मूलाज लिखेंगे।
अब हम लोगों ने यहाँ पर वही मोमेंट्स अबाउट मीन के फार्मूला लिख लिया और यहाँ पर उनकी वो वैल्यूज़ पुट कर ली जो हमारे पास इक्वेशन के बाद थी। एम थ्री रॉ मोमेंट की वैल्यू हमारे पास थी माइनस फोर्टी जो हमें गिवन थी। एम टू रॉ मोमेंट की वैल्यू सिक्सटीन और एम वन रॉ मोमेंट की वैल्यू थी वन। ये सब वैल्यूज़ को लिखकर हमने सॉल्व किया तो एम थ्री का आंसर यहाँ पर जब आप इसको सॉल्व करेंगे आपके पास आंसर आएगा माइनस एटी सिक्स। इसका मतलब है कि हमारे पास इक्वेशन में, क्वेश्चन में जो हम लोगों ने के पास जो फर्स्ट रॉ मोमेंट्स थे हम लोगों ने वो भी ड्राइव कर लिए और अब हम लोगों ने उसी इक्वेशन के होते हुए रॉ मोमेंट्स अबाउट मीन को भी ड्राइव कर लिए। अब नेक्स्ट अब हम लोग x is equals to zero के ओरिजिन पर देखते हैं कि हमारे पास मोमेंट्स की वो वैल्यूज़ आती हैं या नहीं। अब हम लोगों ने यहाँ पर इक्वेशन वन जो हमारे पास जो गिवन इक्वेशन थी हमने वहाँ एज it is वो लिख लेनी है जो कि हमारे पास गिवन थी। हम लोगों के पास जो आंसर आएगा हम लोग उसको कह देंगे कि वो मोमेंट्स हैं, रॉ मोमेंट्स, लेकिन हम हम लोगों ने यहाँ से is equal के बाद वाली इक्वेशन को सॉल्व करना है। सबसे पहले हमारे पास जो गिवन है वन बाय एन हम उसको यहाँ लिख लेंगे M one raw moments one by N. अब हम लोग इस समीशन को एक्स इस ब्रैकेट वाली फॉर्म के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा summation f of x minus two summation f और इज इक्वल की इधर वैल्यू है वन। हम लोगों ने ये सॉल्व सॉल्व करनी है। सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे रॉ मोमेंट्स। आप इसको ना भी लिखें तो भी आप इज इक्वल्स के बाद से यहाँ से लिखना स्टार्ट करें तो भी आपकी इक्वेशन ठीक सॉल्व होगी। अब यहाँ पर हमने यही फॉर्म लिख ली है जो कि है वन बाय एन और एम वन रॉ मोमेंट्स को हम लोगों ने इग्नोर कर दिया है। अब हम लोगों ने यहाँ इज इक्वल के बाद वाली जो टर्म है हम लोगों ने वो लिखी है जो कि है one by n summation f over x minus two is equals to one. अब हम लोगों ने ये फॉर्म लिखी है। अब इस फॉर्म को लिखने के बाद हम हम लोगों ने ड्राइव करना है ये ये हम लोगों के पास जो टर्म है वो आ जाएगी एम वन प्राइम की। हम लोग इस माइनस टू को यहाँ पर शिफ्ट कर देंगे one by n summation f over x is equals to one plus two. तो हमारे पास यहाँ one by n summation f over x का आंसर आ जाएगा थ्री। थ्री का मतलब है कि हमारे पास यहाँ पर एम वन रॉ मोमेंट जो कि है one by n summation f over x उसका आंसर आ गया है थ्री। हम यहाँ पर वो लिख लेंगे। अब हम लोग इक्वेशन नंबर टू को सॉल्व करेंगे। हम लोग यहाँ पर लिख लेंगे अपनी इक्वेशन नंबर टू, वो है M two raw moment is equals to one by n summation f x minus two की power square is equals to minus sixteen is equals to sixteen. ये हमारे पास फॉर्म है। अब हम इस फॉर्म को फर्दर सॉल्व करते हैं। अब ये हम लोगों के पास फॉर्म है। अब हम लोगों के पास जो ब्रैकेट के ऊपर जो स्क्वायर है, हम वो स्क्वायर को ओपन करेंगे। तो स्क्वायर को ओपन करने के बाद आप लोग ये सपोज कर लें कि ये ए माइनस बी का स्क्वायर है, तो हमारे पास यहाँ आ जाएगा a square minus two a b plus b square. अब हम लोग यहाँ पर वो लिख लेते हैं। फर्स्ट ये आ गया हमारे पास सपोज ए स्क्वायर। अब हम लोग सेकेंड लिखेंगे टू ए बी।
और यहाँ आ जाएगा बी की वैल्यू। टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आ जाएगा माइनस टू एक्स और यहाँ पर आ जाएगा टू बी स्क्वायर जो कि है टू का स्क्वायर और यहाँ पर is equal के इधर आ जाएगा सिक्सटीन। अब आप लोग इस ब्रैकेट को पूरा सॉल्व करके लिख लेंगे तो यहाँ पर आपके पास आंसर आ जाएगा ये। अब आप लोग इस ब्रैकेट वाले टर्म को समेशन एफ के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे क्योंकि वन बाय एन को आप बाहर रहने दें। समेशन एफ एक्स स्क्वायर हो जाएगा जो कि हो जाएगा एम टू प्राइम की वैल्यू और सेकेंड आ जाएगा minus four summation F over x plus four. क्योंकि आप इसको मल्टीप्लाई करवाएंगे आपके पास यहाँ आ जाएगा एन और ये एन बाद में इस एन से कैंसिल आउट हो जाएगा तो आप इसको एन ही रहने दें और यहाँ पर आ जाएगा सिक्सटीन। अब हम लोगों को चाहिए ये वाली फॉर्म क्योंकि ये है एम टू के इक्वल, तो अब हम लोग ये बाकी वाली चीज़ों को यहाँ पर शिफ्ट कर देंगे। अब हम लोगों ने हर एक एन को इसके साथ लिखना है, आप यहाँ ब्रैकेट भी डाल सकते हैं। अब हम लोगों ने वन बाय एन जो है उस हर एक फॉर्म के साथ लिखेंगे तो यहाँ आ जाएगा minus four summation F over x by n और ये एन जब हम लोग फोर को समेशन से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पर आ जाएगा एन और ये एन इस एन से कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा सिक्सटीन। अब हम लोगों को चाहिए ये वाली फॉर्म क्योंकि ये वाली फॉर्म इक्वल है हमारी एम टू रॉ मोमेंट के, तो अब हम लोग इस फॉर्म को निकालने के लिए बाकी सब चीज़ों को यहाँ is equal के इधर शिफ्ट कर देंगे। जब हमने इन सब चीज़ों को यहाँ पर is equal के इधर शिफ्ट किया तो हमारे पास ये फॉर्म आ जाएगी और साइन हम लोगों के पास चेंज हो जाएंगे। पिछले क्वेश्चन में जब हम लोगों ने ड्राइव किया है summation F over x by n जो कि हमारे पास इक्वल होता है M one one M one raw moment के, उसका आंसर है हमारे पास थ्री। अब हम लोग यहाँ पर पुट कर देंगे यहाँ पर थ्री, तो हम लोग यहाँ लिखेंगे one by n summation F over x square जो कि इक्वल है एम टू के, एम टू रॉ मोमेंट के, हम लोग यहाँ वो भी लिख सकते हैं। तो सिक्सटीन प्लस फोर और summation F over x by n जो कि अब हम लोगों ने पीछे ड्राइव किया है जिसका आंसर है थ्री, हम लोग यहाँ वो वैल्यू पुट करेंगे और यहाँ करेंगे four. One by n summation F over x square is equals to M two raw moments is equals to sixteen twelve minus four. अब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे और देखेंगे हमारे पास क्या आंसर आता है। One by n summation F x square is equals to M two prime is equals to, जब आप इस सबको सॉल्व करेंगे आपके पास यहाँ आ जाएगा आंसर ट्वेंटी फोर। इसका मतलब है कि आपके पास एम टू रॉ मोमेंट का आंसर भी ट्वेंटी फोर है, जो जैसा कि हमारे पास क्वेश्चन में गिवन है, इसका मतलब है कि ये भी ड्राइव हो गया है। नेक्स्ट अब हम लोग इक्वेशन नंबर थ्री सॉल्व करते हैं। अब हम लोगों ने यहाँ पर अपनी इक्वेशन नंबर थ्री जैसा कि हमारे पास क्वेश्चन में मेंशन थी, हमने यहाँ एज it is वो लिख ली है, जो कि हमारे पास यहाँ एम थ्री प्राइम के इक्वल है। और हम लोगों ने यहाँ पर x माइनस वाई क्यूब, यानी कि क्योंकि हम लोगों ने इस क्यूब को ओपन करना है, यहाँ पर मैंने वो फार्मूला लिखा है जो हम एज it is use करते हैं, और यहाँ पर मैंने y की जगह यही वैल्यू पुट किया है, यानी कि इसी क्यूब का फार्मूला लिख लिया है जो कि होता है एक्स क्यूब माइनस टू की power cube minus three x square minus three x square two इस टू को आप थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास आंसर आ जाएगा सिक्स और यहाँ पर थ्री एक्स टू स्क्वायर जो कि आ जाएगा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। अब हम लोग इसी फॉर्म को ओपन करके इसके साथ यहाँ लिख लेते हैं। हमारे पास यहाँ है one by N summation F और आगे हम यही पूरी फॉर्म लिख लेते हैं जो कि है एक्स क्यूब माइनस टू की पावर क्यूब होता है हमारे पास एट और ये आ जाएगा हमारे पास six x square plus twelve x और इज इक्वल के इधर आ जाएगा माइनस फोर्टी। अब हम लोग इसी फॉर्म को समेशन एफ के साथ मल्टीप्लाई करवा देते हैं तो हमारे पास यहाँ आंसर आ जाएगा summation F x cube minus eight summation F minus six summation F x square plus twelve summation F over x is equals to minus forty. तो ये अब हम लोगों के पास फॉर्म है। अब हम लोग हर एक वैल्यूज़ को एन के साथ डिवाइड करके लिख लेते हैं। अब ये हम लोगों के पास एक फॉर्म आ चुकी है जिसमें एन एन से कैंसिल आउट हो जाएगा। समेशन एफ की जगह हम यहाँ पुट करेंगे एन, आप यहाँ एन भी लिख सकते हैं और इस एन को जब आप इसके साथ लिखेंगे तो ये एन एन से कैंसिल आउट हो जाएगा। अब हमारे पास जो ये first summation F x cube by N की जो फॉर्म है ये आ जाएगी एम थ्री प्राइम के इक्वल, क्योंकि हम लोगों ने यही ड्राइव करनी है। तो अब हम लोग यहाँ से लेकर यहाँ तक जितनी भी ये तीन टर्म्स हैं अब हम लोग इस इक्वल के इधर यानी कि फोर्टी के इस तरफ पुट कर देंगे और यहाँ पर हमारे पास summation F x square by N की वैल्यू जो कि हमारे पास ये आई है जो कि है ट्वेंटी फोर, हम यहाँ वो पुट कर देंगे और summation F over x by N की वैल्यू जो कि थी थ्री, हम यहाँ वो पुट कर देते हैं। ये मैं आपको वैल्यू लिख देती हूँ, इसकी वैल्यू यहाँ से आएगी ट्वेंटी फोर यानी कि M two prime M two की वैल्यू जो कि यहाँ से आई है और एम वन प्राइम की वैल्यू जो कि हम लोगों ने समेशन एफ ओवर एक्स की वैल्यू ड्राइव की है वो है थ्री। हम लोग इन जगह पर वैल्यूज पुट कर देते हैं और देखते हैं हमारे पास एम थ्री प्राइम यानी कि summation F x cube by N का आंसर क्या आता है। अब ये हम लोगों ने सब वैल्यूज़ को जब फोर्टी के इधर पुट किया और हम लोगों ने यहाँ पर उन सब चीज़ों की जगह जो वैल्यूज़ प्लेस कर दी, सिक्स, सिक्स को हम लोगों ने मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी फोर के साथ, हमारे पास आंसर है वन फोर फोर और ट्वेल्व को मल्टीप्लाई किया थ्री के साथ, हमारे पास आंसर आ गया थर्टी सिक्स। अब हम लोग इस पूरे वैल्यूज़ को जब सॉल्व किया हमारे पास summation F x cube by N यानी कि एम थ्री प्राइम का आंसर है सेवेंटी सिक्स और यहीं पर हमारे पास एग्जाम्पल नंबर फोर पॉइंट सिक्सटीन कंप्लीट हो जाती है। नेक्स्ट अब हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे अपना Skewness का और Kurtosis का और उसी के साथ हमारे पास चैप्टर नंबर फोर यहाँ कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट उसके बाद हम लोग सॉल्व करेंगे चैप्टर नंबर फोर की एक्सरसाइज। अब नेक्स्ट हम लोग अपना टॉपिक पढ़ेंगे जो कि है Skewness. उसकी हमारे पास डेफिनेशन है our distribution is called skewed. हम उस डिस्ट्रीब्यूशन को स्क्वीड कहते हैं if it is not symmetrical, जो कि सिमेट्रिकल ना हो। Our skewed distribution has a curve. Skewed distribution यानी कि Skewness हमारे पास वो कर्व होता है With a longer tail और एनी डायरेक्शन, जिसकी हमारे पास लॉन्गर टेल हो किसी भी डायरेक्शन की, उसको हम लोग स्क्वीड डिस्ट्रीब्यूशन कहेंगे या Skewness कहेंगे। If the long tail, अगर जो लॉन्ग टेल होती है is on the right side, जो लॉन्ग टेल अगर हमारे पास राइट साइड पे होगी, राइट साइड मतलब ये वाली साइड, हमारे पास दो हाथ होते हैं तो जो हमारे पास जो राइट साइड पे जो हाथ होगा वही हमारी राइट साइड होगी, उस डिस्ट्रीब्यूशन को हम लोग कहेंगे पॉजिटिवली स्क्वीड। और अगर हमारे पास long tail is on the left side, यानी कि इस तरफ की जो डायरेक्शन होगी अगर हमारे पास लेफ़्ट साइड पर होगी तो उसको हम कहेंगे नेगेटिवली स्क्वीड। अब हमारे पास स्क्वीड में, Skewness में हमारे पास दो डायरेक्शंस होती हैं, हम दो ही ग्राफ डिस्कस करते हैं। पहला हम लोगों का ग्राफ है in case of positive skewed या पॉजिटिवली स्क्वीड Skewness भी कह सकते हैं, the mean is greater than the mode. अगर हमारे पास कोई भी ग्राफ पॉजिटिवली स्क्वीड होगा तो उसमें मीन हमारा होगा ग्रेटर होगा मोड से, क्योंकि मीडियन तो बीच में लाई ही करता है, इसलिए मीडियन को हम लोग नहीं देखेंगे, मीन और मोड को देखेंगे। जैसे कि यहाँ पर मीन अगर हमारा ग्रेटर है मोड से तो हम लोग इस तरीके से साइन लिखेंगे और मीडियन बीच में लाई करेगा, इसको हम कहेंगे पॉजिटिवली स्क्वीड। और इसका ग्राफ इस तरीके से होगा जिसकी टेल राइट साइड पर ज़्यादा जा रही है, जैसे कि यहाँ पर इसकी जो ये वाली टेल है जिसको ये हम कहते हैं ये राइट साइड पर जा रही है तो इसको हम कहेंगे पॉजिटिवली स्क्वीड। और यहाँ पर जो सबसे टॉप होगा वो होगा मोड, उसके बाद बीच में लाई करेगा मीडियन, और जो स्मॉल एंड पर होगा वो होगा मीन। अब हम लोग अपना सेकंड केस पढ़ते हैं जो कि है नेगेटिवली स्क्वीड के लिए। अब पॉइंट नंबर टू है जिसमें हम लोग नेगेटिवली Skewness के बारे में पढ़ेंगे। In case of negatively skewness या नेगेटिवली स्क्वीड, हम दोनों लफ्ज़ यूज़ करते हैं, या आप नेगेटिव Skewness भी कह सकते हैं या नेगेटिवली स्क्वीड भी कह सकते हैं। The mean is less than mode, जो मीन होगा वो लेस होगा मोड से, तो उस मी क्योंकि मीडियन तो हमारा बीच में लाई ही करता है तो उसे हम कहेंगे कि ये नेगेटिवली स्क्वीड है या नेगेटिव Skewness है। उसका ग्राफ कुछ इस तरीके से होगा कि जिसकी टेल जो लेफ़्ट साइड पर जा रही होगी तो उसका ग्राफ इस तरीके से होगा, उसको हम कहेंगे नेगेटिवली स्क्वीड। और उसका साइंस हमारे आएंगे mean is less than median और लेस देन मोड, और हम उसे कहेंगे नेगेटिवली नेगेटिव Skewness या नेगेटिवली स्क्वीड, आप कुछ भी कह सकते हैं। और इसका ग्राफ इस तरीके से बनेगा। उसके बाद है for a slightly skewed distribution the distance between the mean and mode is approximately three times of the distance between mean and median. Mean minus mode is equal to three mean minus median. और अगर हमारे पास कोई डिस्ट्रीब्यूशन स्क्वीड डिस्ट्रीब्यूशन की हो और उसमें हम लोग उसका फार्मूला अप्लाई करें तो हमारा फार्मूला आएगा मीन माइनस मोड। हम लोग डिस्टेंस ले लेंगे, मीन की वैल्यू में से मोड को सब्ट्रैक्ट करेंगे और यहाँ पर हम लोग मीन की वैल्यू में से मीडियन को माइनस कर देंगे और थ्री के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। इसको हम कहेंगे कि यह एम्पेरिकल रिलेशन है जिसमें तीनों का रिलेशन आ गया, मीन का भी रिलेशन आ गया, मोड का भी रिलेशन आ गया और मीडियन का भी रिलेशन आ गया। नेक्स्ट अब हम लोग अपना टॉपिक पढ़ते हैं Measures of Skewness, क्योंकि ये चैप्टर है हमारा measures of dispersion, moments and skewness. तो हम लोगों ने फर्स्ट डिस्कस कर लिया डिस्पर्शन, जिसमें हम लोगों ने उसके मेजर्स पढ़ लिए और उसके बाद मोमेंट्स के हम लोगों ने मेजर्स पढ़ लिए और अब हम लोग पढ़ेंगे मेजर्स Skewness के। यहाँ पर हमारे पास इसकी डेफिनेशन है, the distance between the mean and mode is an absolute measure of skewness. अगर हम लोग मीन और मोड का डिफरेंस ले लें तो उसको हम लोग कहेंगे कि ये एब्सोल्यूट मेजर ऑफ Skewness है। Greater the difference between mean and mode, जितना डिफरेंस मीन और मोड में होगा उतनी ही ज़्यादा उनके अंदर Skewness पैदा होगी, यानी कि डिस्टेंस पैदा होगा। The difference between the mean and mode is standardized and we get what is called relative measure of skewness और कोफिशिएंट ऑफ Skewness. अगर हमारे पास डिफरेंस आए मीन और मोड का स्टैंडर्डाइज तरीके से तो उसको हम लोग कहेंगे कि ये रिलेटिव मेजर ऑफ Skewness और कोफिशिएंट ऑफ Skewness है। सबसे पहले हम लोगों के पास Measures of Skewness में दो स्टैटिस्टिशियंस हैं। फर्स्ट है हमारे पास Karl Pearson suggested the two moments of skewness which are. Karl Pearson एक स्टैटिस्टिशियन है जिसने हमारे पास दो Measures of Skewness डिफाइन किए। फर्स्ट जो उसने मेजर ऑफ Skewness बताया उसमें हमारे पास कोफिशिएंट ऑफ Skewness कहेंगे हम इसको, या आप रिलेटिव मेजर ऑफ Skewness भी कह सकते हैं, लेकिन हम लोग कोफिशिएंट ऑफ Skewness का वर्ड यूज़ करेंगे जिसको हम लोग एस और नीचे सबस्क्रिप्ट में है इसके के, सबस्क्रिप्ट में है इसके नीचे के, आप इसको एस के भी लिख सकते हैं और कोफिशिएंट ऑफ Skewness भी लिख सकते हैं, क्योंकि एस के बाद ये के है तो ये के नीचे सबस्क्रिप्ट में आ जाता है। और इसका फार्मूला है mean minus mode divided by standard deviation. और दूसरा इसने मेजर ऑफ Skewness हमें ये बताया कि sometimes the mode is not clearly located in the data. Sometimes ऐसे होता है कि मोड उस डाटा के अंदर क्लियरली लोकेट नहीं होता, उस सिचुएशन में हम लोग मोड की जगह मीडियन को यूज़ कर लेंगे। और उसका फार्मूला है coefficient of skewness S K is equals to three mean minus median divided by standard deviation. हम इसकी जगह रिप्लेस कर देंगे मोड और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री के साथ। सेकंड हमारे पास है if the coefficient of skewness, इसी सब की वैल्यू के बारे में बताया हुआ है। अगर हम लोग ये वाला फॉर एग्जांपल इन दोनों में से कोई भी फार्मूला अप्लाई कर रहे हैं और उसकी वैल्यू हमारे पास ज़ीरो आ गई, फॉर एग्जांपल अगर हमने ये वाला फार्मूला अप्लाई किया या ये वाला फार्मूला अप्लाई किया, हमारे पास इसकी वैल्यू आ गई ज़ीरो। हम इंटरप्रिटेशन में कुछ जगह पर हमें इंटरप्रिटेशन बतानी होती है तो हम ये कहेंगे कि ये हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन सिमेट्रिकल है। और अगर हमारे पास इसका आंसर या इसका आंसर किसी का भी आंसर पॉजिटिव में आए, यानी कि वन से ग्रेटर आए, तो हम कहेंगे कि ये पॉजिटिवली स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन है। और अगर इसका आंसर या इसका आंसर हमारे पास नेगेटिव में आए, नेगेटिव मतलब कि minus one, minus two, minus three and so on, अगर इस फॉर्म में आए तो हम कहेंगे कि ये नेगेटिवली स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन है। सेकेंड हमारे पास Measures of Skewness में सेकेंड स्टैटिस्टिशियन है बोलेस।
जो कि इन्होंने बताया है। Bowles suggested another measures of skewness and after his name is Bowley's coefficient of skewness. Bowles ने हमारे पास एक other coefficient of skewness suggest किया, जिसके बाद उसका नाम हो गया Bowley's coefficient of skewness. Coefficient जब इसने इंट्रोड्यूस करवाया तो इसका नाम कोफिशिएंट ऑफ Skewness के साथ इसका नाम भी यूज़ होता है। तो जहाँ पर आपको कहा जाए Bowley's coefficient of skewness apply करना है तो आप लोग यहाँ पर साथ में लिखेंगे बॉलेस कोफिशिएंट ऑफ Skewness और इसको सिर्फ यही कह सकते हैं, एस के नहीं कह सकते, वो कार्ल पियर्सन को कहते हैं। बॉलेस को हम लोग इसके नाम से ही लिखेंगे। और इसका फार्मूला है Q three minus median minus median minus Q one, Q three minus median median minus Q one. अगर आपके पास अनग्रुप डाटा आए तो क्यू थ्री का आपके पास फार्मूला होगा value of three n plus one by four, और अगर आपके पास मीडियन का है तो आप लोग यहाँ लिखेंगे value of n plus one by two और क्यू वन का आएगा value of n plus one by four. इस तरीके से ये आप फार्मूलाज निकाल लेंगे। और अगर आपके पास ग्रुप्ड फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है तो आप लोग पूरा फार्मूला यूज़ करेंगे जो कि है L plus H by F three n by four minus C, और इसका होगा L plus H by F n by two minus C, और क्यू वन का होगा L plus H by F n by four minus C. इस तरीके से आप इन सब के फार्मूलाज को निकाल लेंगे और इस फार्मूला में पुट कर देंगे तो बॉलेस कोफिशिएंट ऑफ Skewness आपका आ जाएगा। और अगर आप इसको फार्मूला को और मज़ीद खोल कर लिखें तो अगर आप ये ब्रैकेट्स हटा दें तो ये बनेगी क्यू थ्री माइनस मीडियन, ये माइनस और ये माइनस साइन हो जाएंगे दोनों के दोनों के एक साथ लिखे जाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस माइनस आ जाएगा माइनस टू मीडियन, क्योंकि ये दो मीडियन है, और ये वाला माइनस जब इस ब्रैकेट को ओपन किया जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस, और वो प्लस यहाँ लिख दिया, और ये माइनस का मीडियन और ये माइनस का मीडियन आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा तो पीछे बचा Q three minus Q one. तो ये हमारे पास बॉलेस कोफिशिएंट ऑफ Skewness के फार्मूलाज यहीं तक कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट इसमें बारे में बताया गया है कि इसकी जो वैल्यू है वो लाई करेगी माइनस वन से प्लस वन के दरमियान। इन इसके जो फार्मूला आप लोग अप्लाई करेंगे उसके बाद जो इसकी वैल्यू है वो आनी चाहिए माइनस वन से प्लस वन के बीच में, या इसकी वैल्यू आए माइनस वन, या इसकी वैल्यू आए ज़ीरो, या इसकी वैल्यू आए खाली वन। इसके अलावा इसकी वैल्यू टू थ्री फोर इस तरह से नहीं आ सकती। नेक्स्ट है if Q three minus median is equals to median minus Q one, यानी कि ये चीज़, ये चीज़ और ये चीज़, अगर इन दोनों के आंसर्स इक्वल आ जाएं तो आप इस डिस्ट्रीब्यूशन को कहेंगे ये सिमेट्रिकल है and S K will be zero, यानी कि coefficient of skewness will be zero. और अगर इसका आंसर और इसका आंसर आ जाए ग्रेटर, इसका आंसर आ जाए इस वैल्यू से ग्रेटर, तो आप लोग कहेंगे कि डिस्ट्रीब्यूशन is positively skewed. और अगर इसका आंसर आ जाए इसके आंसर से छोटा, यानी कि क्यू थ्री माइनस मीडियन का आंसर आ जाए लेस छोटा आ जाए मीडियन माइनस क्यू वन से, तो आप उसको कहेंगे नेगेटिवली स्क्यूड।
जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है। नेक्स्ट कार्ल पियर्सन ने एक और यानी कि तीन उसने मेजरमेंट्स मेजर ऑफ Skewness बताए। फर्स्ट टू हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। थर्ड इसने बताया मोमेंट्स के बारे में, मोमेंट्स रेशियो के बारे में। फर्स्ट उसने मोमेंट्स रेशियो के यहाँ पर फार्मूला लिखवाया है, S K is equals to under root of beta one beta two plus three divided by two five beta two minus six beta one minus nine. कुछ स्टैटिस्टिशियन उसको इस फार्मूले से भी इंट्रोड्यूस करवाते हैं और कुछ स्टैटिस्टिशियन इसको इस फार्मूले से भी इंट्रोड्यूस करते हैं। अब आप लोग ये वाला भी यूज़ कर सकते हैं और ये वाला भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें जो हमारे पास बीटा वन है उसकी वैल्यू निकल आएगी बीटा म्यू थ्री स्क्वायर और म्यू टू का क्यूब, और बीटा टू की वैल्यू आ जाएगी mu four by mu two का स्क्वायर। और अगर हम लोग ये वाला फार्मूला अप्लाई करते हैं तो ये होगा पॉपुलेशन डाटा के लिए, और ये वाला फार्मूला हम लोग अप्लाई करेंगे तो ये होगा सैम्पल डेटा के लिए। इसमें हमारे पास म्यू की वैल्यू आ जाएगी समेशन एक्स बाय एन से, और इसका हम लोग सिग्मा और जो एस की वैल्यू है उसको हम लोग फाइंड आउट कर लेंगे इससे। और अगर हम इसी आंसर का ले लेंगे क्यूब, इस आंसर का भी क्यूब ले लेंगे और इस आंसर का भी क्यूब ले लेंगे तो हमारे पास यहाँ आंसर्स आ जाएंगे। और एम थ्री जो कि है मोमेंट्स वो हम लोग इस फार्मूले से निकाल लेंगे। इस तरीके से हमारे ये पूरे फार्मूलाज कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद हम लोग अपना नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं जो कि है Kurtosis के बारे में। ये है हमारा इस चैप्टर नंबर फोर का लास्ट टॉपिक जो है Kurtosis. इसकी हमारे पास डेफिनेशन है, the term kurtosis is used for peakedness of frequency curve. हमारे पास जो Kurtosis का वर्ड है हम लोग उसको फ्रीक्वेंसी कर्व यानी कि जो हम लोग ग्राफ बनाते हैं उसका जो कर्व आता है उसकी पीकनेस यानी कि हाईनेस, जितना भी वो हाई जाएगा उसको हम लोग कहेंगे कि ये Kurtosis है। A curve which is tall and lean at top is called leptokurtic. अगर हमारे पास कोई भी कर्व जो सबसे ज़्यादा टॉल हो और सबसे ज़्यादा टॉप पे हो उसको हम लोग कहेंगे लेप्टोकर्टिक। और बीटा टू यानी कि जो हमारे पास बीटा टू की वैल्यू है जो कि है mu four by mu two के स्क्वायर की वैल्यू, अगर उसकी वैल्यू अगर हम लोग फाइंड आउट करते हैं, मैं यहाँ पर बीटा टू की वैल्यू लिख लेती हूँ कि हम लोग बीटा टू को कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। Beta four by mu two mu four by mu two का स्क्वायर, इसकी वैल्यू को आप फाइंड आउट करें। फॉर एग्जांपल इसकी वैल्यू आपके पास आ गई है फोर, और अगर आपके पास फोर की वैल्यू थ्री से यानी कि ये वाली वैल्यू इससे बड़ी आ जाए तो आप इसको कहेंगे ये लेप्टोकर्टिक है। फॉर एग्जांपल अगर आपके पास इसकी वैल्यू आ जाए छोटी is equal आ जाए थ्री के तो आप कहेंगे कि ये नॉर्मल और मीजोकर्टिक है, और अगर थ्री से छोटी आ जाए तो आप कहेंगे प्लेटोकर्टिक है। नेक्स्ट है हमारे पास the curve is called leptokurtic अगर इसकी वैल्यू थ्री से बड़ी हो। If curve is moderate peak is called normal और मीजोकर्टिक। और अगर किसी भी ग्राफ का जो कर्व है अगर वो नॉर्मल शेप में हो, मॉडरेट पीक यानी कि नॉर्मल पीक में हो तो आप इसको कहेंगे नॉर्मल या मीजोकर्टिक, और उसकी वैल्यू हो थ्री के इक्वल। और अगर कोई कर्व हो फ्लैट लाइक अ प्लेट यानी कि बिल्कुल फ्लैट हो, उस लाइन के डाउन टू अर्थ हो यानी कि डाउन हो बिल्कुल जुड़ा हुआ हो तो आप उसको कहेंगे कि ये प्लेटोकर्टिक है और उसकी वैल्यू थ्री से छोटी होती है। और ये इसके ग्राफ्स हैं जिसको आप लोग कह सकते हैं ये बिल्कुल इस लाइन से जुड़ा हुआ है, बिल्कुल क्लोज है, डाउन इसके बिल्कुल जुड़ा है इस लाइन के, तो आप इसको कहेंगे कि ये प्लेटोकर्टिक है। और ये नॉर्मल शेप में है तो आप कहेंगे मीजोकर्टिक। और ये सबसे टॉप पे है, ये बहुत ज़्यादा ऊपर जा रहा है तो इसको आप कहेंगे ये लेप्टोकर्टिक है। इसकी रेंज है M two is greater than three, इसकी रेंज है M two is equals to three और इसकी प्लेटोकर्टिक की रेंज है M three is less than three. Next है measures of kurtosis. Measures of kurtosis का सिर्फ हमारे पास यहाँ फार्मूला है जो कि है के, हम इसको डिनोट करेंगे के से। यहाँ पर हम लोग लिखेंगे क्यू डी यानी कि क्वार्टाइल डेविएशन, और यहाँ पर हम लोग फाइंड आउट करेंगे P ninety minus P ten से, और इसकी वैल्यू हमारे पास लाई करनी चाहिए ज़ीरो और ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो के बीच में, और वन नहीं होनी चाहिए और ज़ीरो से छोटी नहीं होनी चाहिए। इसी के साथ हमारा आज का ये पूरा चैप्टर कंप्लीट होता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बने बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। आज की वीडियो के लिए thank you, अल्लाह हाफिज़।